अज हमारे साथ न लेजेंड्री फीजिक्स兄जिर एक साथ में आपको किस विजिंग के साथ अपने जॉइन किया नरायना . की किजों को लिट करने वाले हो नरायना में आप आघो हो friction जो आपको क्या did special theater जो बच्रों को मिलना चाहिए ? यह मैं करना चाहता हूं सब्सक्राइब कैसे आप सभी तो आज हमारे साथ लेजेंडरी फिजिक्स विजाट आसी सब्वड़ा साथ में है सर वल्कम टू मैं चैनल सर काफी टाइम से मन था कि मैं आप से मिलू आपके साथ एक वीडियो बनाओ और पहली बार मैं सर से मिल रहा हूं आज और सर से मैं सर का मैं पहली बार इंटर्वी विया कहलो सर के साथ में वीडियो बना रहा हूं पहली बार आज सर जैसे कि मैं आप से जानना चाहूंगा कि अभी बहुत चीज़ें जो हाइप बनी हुई है जो लोग जानना चाहते हैं जैसे कि सर ऐसे न्यूस वगरे निकल के आ रहा है लोग जानना चाहते हैं कि सर आपने नरायने जॉइन कर लिया है तो इस पे सर क्या है आप किस वीजन के साथ आपने जॉइन किया है नरायना सिट मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा जब यह बाते हैं कि मैंने जॉइन किया किसी भी टीचर ने कोई सिस्टम जॉइन किया तो सबसे बड़ी चीज जिस सारे स्टूरंट्स जो यूट्यूब पे हैं या पढ़ाई कर रहे हैं हमें सुन रहे हैं उनको एक ही चीज पर ध्यान देना चाहिए कि जो टीचर है उसका परपस होता है सबसे ज्यादा टीचिंग के ओपर दूसरा फोकस होता है एक स्टूरंट की ग्रोथ कैसे हो सकती है और जहां तक इंस्टूरंट की अपन बात करें तो इंस्टूरंट भी फोकस यही करता है कि स्टूरंट्स को एक ऐसे प्लेटफॉर्म में एक ऐसे सिस्टम के अंदर रखा जाए कि वो सिस्टम इस्टूरंट को ग्रोथ की तरफ लेके जा सके क्योंकि आज से अगर हम 25-30 साल पुराने मौडल की बात करें जब मैंने 1992 में टीचिंग शुरू करी थी तब सिस्टम्स नहीं होते थे स्टूरंट सा अलग-अलग टीचर्स के पशास अलग-अलग सब्जेक्ट पढ़ लेते थे और खुद महनत करते थे अपने रस्ते बनाते थे तब student की self study और मेहनत के दम पे और teachers को as a tool यूज़ करके students अपना purpose fulfill करते थे और finally अपने goal की तरफ आगे बढ़ते थे और finally अपना selection बनाते थे आज भी model वही है फरक सरफ इतना सा है कि competition level इतना tough हो गया है कि इस competition level में सबसे ज़्यादा जरूरी होता है कि आप teachers को अपने institute को books को resources को इन tools को कैसे organize करके आप अपनी जगे बनाते हो वही सबसे बड़ी चीज़ है तो जहां तक हम लोगों की बात है तो हम किसी भी system के साथ रहें वो इतना important नहीं है important यही है कि students के लिए किस तरह के features और किस तरह के systems और किस तरह के tools बनाए जा रहे हैं जिससे students की मेहनत multifold output दे सके तो से अभी मैं थवाजानना चाहूंगा आप से कि आप किन-किन चीजों को लीट करने वाले हो नारायना में अब आप आगे होता हूं इस फार एज नारायना इंस्टिटूट इस कंसर्ड मैं डिरेक्ली इंडिरेक्ली इंस्टिटूट के साथ नारायना सर के साथ अगर मैं कहूं तो लगबग पिछले लगबग 20 साल से ज्यादा से जुड़ावा हूं और इंडिया के लगबग सभी इंस्टिटूट मैं मैं कनेक्टेट तो रहते ही हूं क्योंकि यह पता रहता है कहां पर क्या चल रहा है इस्टूट के लिए क्या अच्छा हो रहा है और as a teacher सबसे बड़ी चीज यही रहती है कि आपको यह पता रहे कि student की learning capacity को कौन कैसे कितना बढ़ाने की कोशिश कर रहा है ताकि हम उन चीजों से सीख सकें कहीं पर कोई नए experiment हो रहा है या invention हो रहा है उसको लेके student के साथ लगा जाए तो नरायना सर के साथ association मैं यह कौँगा कि फॉर्मल होना और अभी जो लोगों को पता चला है उसमें मैं स सिस्टम अभी अराउंड 750 इंस्टिटूशन के साथ है जिसमें स्कूल्स भी हैं कॉलेज़ भी हैं प्रफेशनल कॉलेज़ भी हैं कोचिंग भी हैं अब जो फर्दर एक्सपेंशन्स हैं और इन सिस्टम्स के अंदर एकेडमिकली कितना ज्यादा मैं इंपूट दे सकता हू पर ही सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा सब मेरा जो लास्ट सवाल अब सब यह कि क्या डिफरेंट होने वाला है सर आप जो अपने मेरे को ऐसा लगता है कि सर जितना मेरा यह उससे ज़्यादा आपके एक्सपीरियंस होगी इस्टुएंट्स को पढ़ाने की सर आपको क्या क्या लेकिंग लगता है कि जो बच्चों को मिलना चाहिए या यह मैं करना चाहता हूं अगर हम लेकिंग की बात करें तो मैं कहूंगा किसी भी एज में लेकिंग नाम की कोई चीज नहीं होती टीचर्स भी अपनी पूरी मेहनत करते हैं बच्चे भी पूरी मेहनत करते हैं आज के प्रेजंट सिनारियो में हम बात करें तो कोचिंग इंस्टिटूट्स में जो मॉडल चल रहा है या इस्टुएंट की जेई, नीट, प्रिपरेशन चाहे वो फांडेशन से 6, 7, 8, 9 से प्रिपरेशन हो चाहे ड्रॉप करके प्रिपरेशन हो इसमें मॉडल है इस्टु इसमें जो सबसे बड़ा इंपुट मैं कोशिश कर रहा हूं कि हम इसमें जो चेंज करने की कोशिश करेंगे तो मॉडल में कोई मीजर चेंज नहीं है लेकिन एक नया इन्वेंशन है जो इसके अंदर डाला जाए कि माइक्रो असस्टुएंट्स के रहें कि किस स्टेज पर अगर क्लास में पाँच पढ़ाए गए हैं तो इस्टुएंट की पाँच कॉंसर पे माइक्रो असस्मेंट्स ऐसे हो जिसके लिए बातें बहुत की जाती है और एडटिफिशल इंटेलिजन्स और अड़ लेर्निंग की बातें होती है बट इस्टुएंट माइंड सेट पर हम बात करें तो आटिफिशल इंटेलिजन्स अभी वहां तक पहुंचा नहीं है कि इसको असस कर पाए तो कई तरह कैसे स्टुएंट के माइक्रो असस्मेंट पर फोकस करें और रेदर दें गोईंग फॉर त्री वीक्स ऑफ असस्मेंट जो तो रहेंगे ही उसके अलावा ह कि इस्टुएंट के अंडरस्टेंडिंग लेवल कैसी है और अगली अगली क्लासे होने से पहले अपने आपको करेक्ट कर सकता है ताकि कोई भी चेंट लिंग कॉंसेप्ट हैं तो वह कॉंसेट की वीक्नेस आगे ना जाये बाते जो मैं कह रहा हूं वो देखने में सुनने में बहुत बड़ी लगती हैं बट यह प्रैक्टिकली सब पॉसिबल है और इस्टेमेटिक एफ़र्ट्स और विद इंक्लूजिन आफ टेकनोलोजी सब कुछ किया जा सकता है सो फर्दर एक्सपैंशन में हम कोशिश करने है की स्टेमेंट्स को और इस्ट्रोंग लेवल के ओपर असस करके स्टेमेंट्स के पोटेंशल को इंक्रीज करें और गोल एक ही है जो मैं हमेशा अपनेस्टेमेंट्स को यह कहता रहता हूँ दो common sentences एक तो यह कि time once gone is gone forever time वापस नहीं आता जो करना इसी time में करना है तो हमारे लिए भी यह बहुत important बात है कि इसी time में बच्चे को जितना enhance कर सकते हैं वो करना है और एक दूसरी बात जो जातर students को हम कहते हैं कि अगर अपनी जगे बनानी है और अपने potential से बढ़के कुछ करना है तो competition को बढ़ाने की कोशिश करो competition का part बनने की बज़ाए कुछ ऐसा करो कि आप competition को बढ़ाने में अपना contribution दो तो अपने आप बाकी दुनिया पीछे होगी और आप आगे बढ़ते चले जाओगे Thank you sir, ऐसे तो sir का बहुत busy schedule रहता है लेकिन उसमें से भी sir ने हमारे टाइम निकाला इसके लिए sir बहुत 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 जादा thanks आपको My best wish is to you sir क्योंकि तुम भी students तक जो communications कर रहे हो I think अगर बच्चे तुमारे चैनल से जुड़े रहे हैं और अच्छे से अच्छा content student तक पहुंचाओ Content से मेरा मतलब बहुत सीधा सा Aisy informations जो बच्चों को और जादा enhance कर सके उनके mental aptitude को बढ़ा सके Wish all the best Thank you sir, thanks for joining